नो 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 तो हाँ यार कैसे हैं आप लोग उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और हाँ भाई आज हम फिर से हाजिर है फैक जोन टीवी के एक और अमेजिंग विडियो के साथ जिसमें आज हम सादियो के कुछ ऐसे ऐसे फणी मोमेंट लेकर हाजिर है जिने देख आप हसंस के लोट पोट हो जाएंगे और हाँ भाई इसकी तो फुल गारंटी है कि ये वीडियो आज आपको खूब हासाने वाली है इसलिए आप इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखन मतलब भाईया लग तो यही रहा है कि मैडम ने सादी में जितना सगुन दिया था अब वो सारा पैसा वसूल करके ही मानेंगी अब भाई इसके बाद एक नजर इस डोंकर मलकों देखो जो बीबी के साथ पहुँच गया इस सादी में जहां सभी लोग मस्ती में डांस कर रहे थे पर भाईया ये बंदा अपने बीबी को छोड़कर बगल में खड़ी इस लड़की के साथ डांस करना शुरू कर दिया क्यों भाई मिल गया परसाथ नहीं यार मतलब बगल में बीबी खड़ी है फिर भी हिम्मत देख रहो बंदे की हालाकि भाईया खेर है कि इसने सिर्फ डांस ही किया था वरना वाईप तो आज इसका सारा मोटापाई जार देती अब भाई इसके बाद एग नजर इस दूला दुलन को भी देखो जो साधी के मंडप में जैमाल की रस्म पूरी कर रहे थे कि भाईया तभी अचानक से दूलन के भाईयों ने दूलन को ऊपर उठा लिया जिसे देखकर दूले के दोस्तों ने भी दूले को ऊपर उठा लिया पर भाई या मंडप इतना छोटा निकला कि दोला दोलन दोनों छट में चिपक हैं मतलब यार देख रहो इनके टैलेंट भाई जब तुम लोग दोला दोलन के सिर को इचट में चिपका दिये हो तो भला हुए दोनों साधी कैसे करेंगे भाई मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि ये रिस्तिदार साधी करवाने आये हैं कि साधी रोकने अब भाई इसके बाद एक नजर उन लड़कों को भी देखो जो साधी उमें पता नहीं किस दूर में रहते हैं कि इनको लगता है कि चाहें वो जैसा भी डांस करें लड़कियां उनको देखकर फिदाई हो जाएंगी मतलब यार देख रो इसका टाइलेंट भाई इसको देखकर तो यही लग रहा है कि ये अखाडे से भाग कर सीधे बारात में आया है अब भाई इसके बाद मिली इस दूले जनाब से जिनको अपने साधी में बोला गया सिंदूर लगाने को तो भाई ये दोलन के जग खुद के सिर में सिंदूर लगा डाला और भाई जब ये ऐसा कर रहा था तो उस वक्त दोलन का रियक्शन देखने लायक था मतलब भाई दोलन भी सोच रही होगी कि यार ये घर वाले किस गोंचू से मेरी साधी करवा रहा है जिसको इतना भी नहीं पता कि सिंदूर किसको पहनाते है अब भाई इसके बाद आता है भुक्कर लोगों की बारी जो भाई ये साधियों में खास कर सिर्फ इसलिए जाते हैं ताकि उनको फ्री में अच्छा खाना मिल जाए जहां इनको दूले दूलन से कोई खास लेना देना नहीं होता कि साधी किसकी है क्यों है बस इनको मतलब होता है सिर्फ खाने से जैसा कि यहाँ देख लो कि कैसे ये सभी लोग लगे हुए खाने के छीना जप्टी में बैया इनको देखकर खाना बनाने वाला भी यही सोच रहा होगा कि अब ये कम से कम कडाई से तो निकलने दो बैया इनका चले तो ये कडाई ही खा जाए अब भाई इसके बाद नंबर आता है पैसे लुटाने वालो जिसमें अक्सर दोले के खास रिस्तदार अपनी खुसियों को जाहिर करने के लिए बच्चों के बीचे पैसे उडाते हैं ताकि बच्चे उन्हें पकड सकें पर भाई एक बार जरा इस टेलेंटेड बंदे को भी देखो जो पैसे पकडने का एक नायाब जुगाड़ी लगा डाला मान गए भाईया इसको देखकर तो पैसे उडाने वाला भी घबरा गया होगा कि भाईया ये तु आज मुझे कंगाल बना कर ही चोड़ेगा अब भाई इसके बाद नंबर आता है उन लड़कियों का जो साधियों में लोगों का ध्यान कीचने के लिए दीजे पर लग जाती है अलगे डान्स करने और सूचते हैं कि देखती हैं कि लोग कैसे नहीं देखेंगे पर भाईया इन लड़कियों को लगता है कि सिर्फ इन को ही दांस आता है कैसे कैसे लोग रहते है यार यहाँ पर मतलब भाईया हमारे चच्चा भी किसी से कम है क्या लोग का ध्यान अपनी और कीचने में खैर वो तो अलग बात है कि इनके इस कुट्टे को डांस की अलगी खुजली लग गई अब भाई इसके बाद आते हैं बेंड बाजा पर नाचिन वाले डांसरों के बारी जो सादी के दिन इतना हाई एकसाइटमेंट में होते हैं कि भाईया पूझो ही मत मतलब भाईया पूरी धर्ती छोड़ कर इसको गोड़ी की पूंड यह मिली थी डांस कर लेंगें खैर भाईया डांस तक तो ठीक था पर भाईये महतरमा डांस के साथ साथ जंप भी लगा रही हैं अब भाई इसके बाद मिली एक और दूले से जो साथी के मंड़प में बैटा हुआ था और पंडी जी से दूलर को वचन दिलवा रहे थे मतलब भाईये यह दोला तो पंडी जी पर ही खेल गया कि अगर रूठेगी तो आप मनाएंगी अब ही भाई दोला तुम हो पंडी जी थोड़े ही अब क्या तुम्हारी वाइप को पंडी जी बनाएंगे अब भाई इसके बाद आते हैं इस तरह के बंदे जो दोस्त के साधी में डांस की फुल जिम्मेदारी खुद के सिर पर ले लेते हैं और लग जाते हैं कुछ इस तरह के डांस करने अरे रुक्चा भाई रुक्चा क्या आप नाग मड़ी लेकर ही मानेगा अब भाई इसके बाद आते हैं कुछ इस तरह के दोले जिनने पूरी लाइफ में तो किसी लड़की ने भाव नहीं दिया और फिर साधी में अचानक इनको सुन्दर बेबी मिल जाती है जिसके बाद तो भाई उनकी हरकत देखने लायक होती है जैसा कि अब इन्हें ही देख लो मतलब भाई इसके नजर इस पर से हाट ही नहीं रही है अब भाई इसके बाद एक नजर इस ताउ को भी देखो जो साधी में डीजे पर जूम जूम के नाच रहते हैं कि भाईया तब ही अचानक से इनकी वाइफ डंडा लेकर आई जिसके बाद तो भाईया ताउ अपनी धोते उठा कर भागने लगे भागो ताउ भागो वरनट आंटी पकड़ लेंगी तो आज सारा डांस निकाल कर ही मानेंगी भाई सब कमाल है भाईया इसे ही कहते हैं बीबी का खौक जो बुडापे में भी साथ नहीं छोड़ती तो हाँ यार कैसे लगी ये वीडियो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और हाँ यदि इस वीडियो का एक और पार्ट चाहिए हो तो कमेंट में नेक्स्ट पार्ट लिग कर जरू बताएं और साथी इस वीडियो को लाइक भी कर दे और हाँ ऐसे और मज़दार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके मेल आइकन को और पसलिट कर ले थाइक्स पॉर वाचिंग